हेलो फ्रेंड्स आप सभी का नियो वर्टेक में स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे एरपोर्ट में आई सीधी भरती की दोस्तो अगर आप आपका करियर जो है एरलाइन्स में बनाना चाहते हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी ख़बर है क्योंकि सरकारी एरलाइन्स जी हां दोस्तो हम बात करने वाले हैं एर इंडिया में निकली हुई लेटेस्ट रिकूर्मेंट की एर इंडिया ने लेटेस्ट रिकूर्मेंट का नोडिफिकेशन जारी कर दिया है सबसे पहले मैं आपको इसका प्रूफ दिखायता हूँ और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चरण को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चरण को जल्दी से जल्दी अभी के अभी सब्सक्राइब करें वीडियो की नीचे लाल बटन को दबा करके और साथी साथ इस घंटी के बेल आइकन को एरिपोर्ट में वेकेंसी आ चुकी है जो कि एर इंडिया की तरफ से निकाली जारी है ठीक है गौलिफिकेशन मिनिमम है दस्वी पास अगर आप दस्वी पास है तो आप अपलाई कर सकते हैं मैक्जिमम क्वालिफिकेशन की कोई भी लिमिट नहीं है टेकनिकल नोन टेकनि ओल इंडिया की जोब है भारत में किसी भी राज्य में चाहे आप राजस्तान, गुजरात, महराष्ट, उत्तर परदेश, पंजाब, दिल्ली, हरियना कहीं भी आप रहते हो तो आप अपलाई कर सकते हों और दोस्तो इस भरती की पूरी जानकरी के लिए आपको क्या करना हो हमारी इस ओफिशल वापसाइट पर आना होगा जिसका नाम है www.serkari-examjob.com और दौस्तो आप Google में सर्च करके भी हमारी umm सर्च पर आ सकते हैं आपको Google में सर्च करना होगा www.serkari-examjob.com जैसे आप सर्च करेंगे आप हमारी इस ओफिशल वापसाइट पर आजाएंगे यहाँ पर आपको daily basis पे जो भी private और government नौकरियां होती है उनकी update daily basis पे आपको दी जाती है तो आप हमारी इस website को subscribe भी कर सकते हैं तो आपको नीचे आना होगा यहाँ पर आपको नीचे option मिल जाएगा airlines jobs का यहाँ पर आप दे सकते हैं काफी सरी requirements हैं यहाँ पर airlines की requirements भी है, private jobs भी है, government jobs की भी update दी जाती है तो यहाँ पर आप दे सकते हैं Air India की requirements निकाली जारी है latest और साथी साथ यहाँ पर आप private airlines की requirement भी दे सकते हैं Indigo Airlines की requirement भी है, Air Asia की भी requirement है, SpiceJet की सारी requirements की update आपको मिल जाएगी सबसे पहले आपको सबसे पहले option पर किलिक करना होगा AIESL requirement की हो जैसे आप किलिक करेंगे आप सीधा नए page पर redirect हो जाएंगे और यहाँ पर मैं आपको इस भरती की पूरी information दे देता हूँ Air India Engineering Services Limited AIESL की तरफ से यह latest requirement देखने को मिल रही है यहाँ पर post जो है Aircraft Technician and Skill Tradement की post है ठीके 355 यहाँ पर total vacancies है walk-in interview है दोस्तों यहाँ पर आपकी कोई भी exam नहीं होगी सीधा आपका walk-in interview के माददम से आपका selection हो जाएगा salary जो है आपको basic salary जो है शुरुआत में आपको 20,000 रुपे पर month मिलें कि उसके बाद आपकी salary बढ़ के काफी अच्छी हो जाएगी यहाँ पर आपको extra benefit भी और मिलेंगे ठीके दोस्तों और आप बात करते हैं job location की तो दोस्तों और इंडिया की job location है north region, east region, south region, western region सभी जगे यहाँ पर job location है और और इंडिया के male और female candidates apply कर सकते हैं age limit की बात करते हैं तो यहाँ पर maximum जो age limit है वो है 35 years और age relaxation भी है IUCMA में छूट भी है जो की एस पर rules क recording आपको दिया जाएगा application fees की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर general OPC के लिए 1,000 रुपीज application fees है और SCST के लिए 500 रुपीज application fees होगा आपको application fees का जो payment है demand rough DD के थुरू ही करना होगा education qualification की बात करते हैं तो minimum यहाँ पर तेंथ पास है maximum 12th ITI diploma engineering post graduate graduate सभी qualified candidates apply कर सकते हैं apply कैसे करना है यहाँ पर पूरा process दिया गया है और आपको पी-म तक चलेंगी आपकी walk-in interview ठीक है इंबोरेल लिंक्स में आपको notification के साथ-साथ application forum भी मिल जाएगा जैसे आप यहाँ पर click करेंगे आप सिधा notification पर आजाएगी दोस्तो notification में यहाँ पर आपको पूरी इस requirement की जानकारी मिल जाएगी कौन-कौन सी post है और यहाँ पर selection process क्या है इस limit क्या है qualification क्या है किस प्रकर आपको preparation करनी होगी walk-in interview यहाँ पर कब से कब चलेगा यहाँ पर आप सते address आपके दे रखे हैं कि यहाँ पर कौन-कौन सी post के लिए दोस्तों यहाँ पर कितनी vacancies है date mention कर रखी है और address भी mention कर रखा है New Delhi में आपके walk-in interview चलेंगे यहाँ पर toll-free number भी दे रखे हैं आप चाहें तो यहाँ पर contact करके भी पूछ सकते हैं notification में आपको toll-free number भी दे रखे हैं तो यहाँ पर interview में जाने से पहले आप एक बार call जरूर कर लीजेगा क्योंकि अगर suppose कीजिए यहाँ पर postpone हो जाती है किसी भी कार्ण से interview तो यहाँ पर आप confirm कर लेंगे तो आपके आने जाने का जो खर्चा है वो बच जाएगा आपका time बच जाएगा ठीक है और यहाँ पर आपको पूरी information मिल जाएगी कहां कहां आपर job location है कॉलकटा में भी है यहाँ पर आपकी walk-in interview चलेगी हैदराबाद में भी चलेगी और यहाँ पर मॉंबई में भी आपकी walk-in interview है मतलब की चारो जोन में आपको यहाँ पर walk-in interview देखने को मिल रही है यहाँ पर North region में धेली आता है इस रिजन में कॉलकता है और साउथ रिजन में हैदराबाद है और वहीं वेस्टर रिजन में मुंबई है ठीक है तो यहाँ पर जॉब लोकेशन है साथ सभी के कॉंटेक्ट नमबर भी यहाँ पर मेंशन किये गए है अधिक जानकारी के लिए इस नोटिफिकेशन को ध्यान स जरूर पर लिजेगा ताकि आपका पेसा और समय परबाद होने से बच जाए और यहाँ पर सारे डोकुमेंट्स दे रखें कौन-कौन से डोकुमेंट आपको वकेशन इंटर्वू के समय लेके जाने होंगे फोटोग्राफ आपकी जो भी डोकुमेंट से आपके फोटो आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजीगा शेर भी कीजीगा ऐसी परका लेटर सेक्रमेंट की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटिका बेल आइक अन दबाए जे हिंद जे भारत